Welcome back to my channel, this side Siddhi. And आज की क्लास में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाली हूँ आपके C U E T twenty twenty two का क्वेश्चन पेपर। आप सभी जानते हैं कि आप सभी का एग्ज़ाम ये अभी हुआ है और आप सभी के ऑलरेडी यहाँ पे रिजल्ट भी आ चुके हैं और आप सभी ने देख लिया होगा। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ इसका क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाली हूँ कि सी यू ई टी से रिलेटेड इस बार किस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पूछे गए थे। तो यहाँ पर जो मैं आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस करने वाली हूँ वो होगा आपके एमए हिस्ट्री वाले स्टूडेंट के लिए। और आप सभी को पता है सी यू ई टी का प्रोसेस आपको ऑलरेडी पता है, इसका सारा कुछ आपको पता है, जिसमें आपके ट्वेंटी फाइव जो है ये आपके जो भी आपकी रीजनिंग हुई, आपकी मैथ्स हुई, आपकी हिंदी हुई, इन सब रिलेटेड सब्जेक्ट से आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे। लेकिन जो आपके बाकी के सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं उसमें आपकी जो सब्जेक्ट होगा उससे आपसे सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो ट्वेंटी फाइव जो भी क्वेश्चन आपके पूछे गए वो तो सबका सेम होगा, उसमें कोई भी डाउट नहीं है। लेकिन जो सेवेंटी फाइव आपका जो डोमेन सब्जेक्ट है, जो मेन आप सभी का सब्जेक्ट होगा, जो आपने सेलेक्ट किया होगा, उससे बेस्ड आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो आज मैं आपके साथ जो यहाँ पर क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाली हूँ वो आपके जो सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस हिस्ट्री से रिलेटेड जो पूछे गए हैं वो आज की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। अगर आप चाहते हो कि जो ये बाकी के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं इस पे भी आप लोग चाहते हो कि मैं इस पे भी वीडियो बनाऊं, इसके बारे में भी आपको बताऊं किस तरीके से आपके एग्जाम में पूछा गया था, तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बट अदरवाइज़ अभी आप सभी जानते हैं कि ये चैनल हमारा हिस्ट्री से रिलेटेड है और हमारा मेन सब्जेक्ट ही हिस्ट्री है, तो मैं इसलिए यहाँ पर आपको पूरे सेवेंटी फाइव जो हिस्ट्री से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, किस तरीके से पूछे गए वो सारा कुछ आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ विद एक्सप्लेनेशन के साथ कि इसका आंसर कौन सा है और यहाँ पर इसके ऐसा आंसर क्यों है विद एक्सप्लेनेशन, ठीक है, ताकि जो नेक्स्ट बैच होगा आपका सी यू ई टी जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहे। तो चलिए पहले तो एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर कर दो, अपने मैक्सिमम जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं सबको सोशल मीडिया पे इसका लिंक शेयर कर दीजिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलना। जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पे नए आए हैं सबसे पहले आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको हमेशा चैनल पे वीडियो जो है वो नाइन थर्टी पी एम पे ये वीडियो देखने को मिलेगी। और जितने भी दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले स्टूडेंट हैं उन्होंने भी कहा था कि मैम आप ये क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा दो ताकि हमारे भी कुछ हेल्प हो जाए, तो इसलिए आप लोगों के लिए ही मैं सी यू ई टी का क्वेश्चन पेपर विद एक्सप्लेनेशन के साथ यहाँ पर लेकर आई हूँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सी यू ई टी से रिलेटेड जितने भी आपके B H U J N U से स्टूडेंट्स हैं तो उनके एग्जाम में यहाँ से किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए थे वो देखते हैं। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ, आपको यहाँ पे ये जो क्वेश्चन पेपर है सबको डाउट रहता है, तो ये बाइलिंगुअल होता है, आप यहाँ देख सकते हो।
ठीक है, आप यहाँ देख सकते हो ये आपका इंग्लिश में पूछा है और नीचे आप देखोगे जस्ट आपके हिंदी में, तो आपके जो भी लैंग्वेज होगी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बायलिंगुअल आपका एग्जाम होता है, चाहे आपका सी यू ई टी का होगा चाहे डी यू ई टी का होगा। ठीक है, एक डाउट मैंने आपका ये क्लियर कर दिया। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो मैंने जैसे कि आपको कहा कि मैं आपको ट्वेंटी सिक्स से कराऊँगी, क्योंकि देखो आप यहाँ देख सकते हो तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है वो आपके कुछ मैथ्स से रिलेटेड पूछा हुआ है। अगर आप चाहते हो कि ये सब भी मैं एक्सप्लेनेशन के साथ बताऊँ तो वो आप मुझे कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे तो ही वो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस में कराऊंगी। अदरवाइज चलिए बढ़ते हैं अपने मेन सब्जेक्ट की तरफ, जो कि हमारा क्या है आपका हिस्ट्री। और ट्वेंटी सिक्स से यहाँ पे आपका स्टार्ट है, बाकी के जितने भी टोटल सेवेंटी फाइव क्वेश्चन मैं आपके साथ यहाँ डिस्कस करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं ताकि आप लोगों को ये ये आइडिया लग जाए कि किस तरीके से आपके एग्जाम में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हो, आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए हैं, एक में आपको असर्शन दिया और दूसरे में आपको उसका कारण यानी कि रीज़न दिया है, और आपको बताना है कि क्या जो भी यहाँ पे बात कही है क्या उसका कारण यही है। आइए चलिए देखते हैं। असर्शन है the king during later Vedic period perform various sacrifices and rituals. और रीज़न क्या दिया यहाँ पर बोला गया जो राजा है आपके लेटर वैदिक पीरियड के दौरान बहुत सारे सेक्रीफाइसेस और रिचुअल्स को परफॉर्म करते थे, और उसका कारण क्या हुआ कि जितने भी आपके all these rituals and sacrifices impress the people by demonstrating the power and the prestige of the king. तो इसके वजह से क्या यहाँ पर किंग जो है बहुत ज़्यादा पावरफुल दिखता है, अपने आप को मना पाता है। आइए चलिए मैं आपको एक बार हिंदी में भी बता देती हूँ ताकि जो भी स्टूडेंट हिंदी में आप लोग नेक्स्ट स्लाइड पे देख सकते हो। उत्तर वैदिक काल के दौरान राजा विभिन्न धार्मिक संस्कार और अनुष्ठान करता था। इसका कारण क्यों है? क्योंकि ये अनुष्ठान और जितने भी आपके धार्मिक संस्कार क्यों करता था, ताकि वो अपनी शक्ति को और अपनी प्रतिष्ठा के प्रदर्शन द्वारा लोगों को प्रभावित करते थे। ठीक है, क्या यही कारण है जिसकी वजह से जो राजा है आपके धार्मिक संस्कार और अनुष्ठान को परफॉर्म करते थे। आपके पास यहाँ नीचे ऑप्शंस दे रखे हैं कि यहाँ पर जो भी कारण दे रखा है, ए जो है आपका जो असर्शन है, जो अभी कथन दिया है, क्या आर ये दोनों ही सही है और जो कारण दिया है क्या वो सही है। फिर दूसरा आपको दिया है ए और आर दोनों सही है, लेकिन जो कारण दिया है, रीज़न दिया है, वो उसकी गलत यहाँ पर इसकी व्याख्या नहीं है, या फिर ए सही है और आर गलत है, या आर गलत है या ए गलत है या आर सही है। आपके पास यहाँ चार ऑप्शन है और नीचे बताना है आपको कि यहाँ राइट आंसर क्या होने वाला है। तो जल्दी से एक बार आप लोग मुझे जल्दी से बताइए, आपने ये ऑलरेडी पढ़ा हुआ है और वैदिक पीरियड का कॉन्सेप्ट मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। और अगर कोई स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए हैं तो आप लोग एंशिएंट हिस्ट्री में जा कर के ये पूरा का पूरा टॉपिक कवर अप कर सकते हो, आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। चलिए, तो राइट आंसर आपने अभी तक मैक्सिमम स्टूडेंट ने बता दिया होगा। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। तो देखो इसका राइट आंसर क्या होगा कि आपका ए और आर दोनों ही सही है और आपका जो कारण है यानी जो रीज़न है वो आपके असर्शन की सही व्याख्या करता है। तो इसीलिए आपके जिस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए बात करते हैं कि ऐसा क्यों है, क्योंकि आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा हुआ स्टूडेंट कि आपके उत्तर वैदिक काल यानी लेटर वैदिक पीरियड के आपके जो किंग है वो बहुत सारे रिचुअल और सेक्रीफाइसेस को परफॉर्म करते थे। और वो क्यों करते थे, ताकि वो लोगों को क्या कर सके, प्रभावित कर सके। ये बहुत ही सही बात है, बिल्कुल सही लिखा है। आप लोग बात जानते हो उन्होंने बहुत सारे अनुष्ठान और बलिदान किए हैं, जैसे कि आपके बहुत सारे यज्ञ की गए हैं, ठीक है, जैसे कि आपका राजसूय हुआ, ठीक है। इन्होंने लाइक अगर हम बात करें आपके यज्ञ अगर आप जानते हैं तो इन्होंने बहुत सारे यज्ञ परफॉर्म किए थे, चाहे आपके राजसूया हुआ, चाहे आपके वाजपेय हुआ, ठीक है, और एक हुआ आपका अश्वमेध। ये तीन इन्होंने यहाँ पर आपको यज्ञ देखने को मिलते हैं। और यूजीसी नेट में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन तीनों यज्ञ में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अश्वमेध आप सभी जानते हो ये हॉर्स सेक्रीफाइसेस के लिए होता है, वाजपेयी आप चैरियट रेस के लिए होता है आपको पता है, और राजसूय आपको पता है कॉन्सिक्रेशन सेरेमनी के लिए होता है। ये सब आपको ऑलरेडी पता है कि राजसूय जो है, अगर हम राजसूय की बात करते हैं तो ये आपका क्या होता है, ये अभिषेक समारोह होता है, तो जो भी राजा बनता है तो उसको ये वाला यज्ञ करने होता है, ठीक है। वाजपेयी की अगर हम बात करते हैं तो ये आपके रथ दौड़ का होता है, और अगर हम अश्वमेध की बात करें तो घोड़े की बलि, ये आपको ऑलरेडी पता है, तो सभी को पता है नो डाउट। तो आप लोग देख सकते हो कि ये जितने ज़्यादा ही सारे ये लोग क्या करते थे, आपके धार्मिक संस्कार अनुष्ठान करते थे, उससे ये अपने आप को क्या करते थे, लोगों को से क्या कि लोग इनसे इम्प्रेस हो, प्रभावित हो। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए, ये बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आप देखोगे तो ये भी आपका इसी से रिलेटेड है, आपका लेटर वैदिक यानी वैदिक पीरियड से। यहाँ पे आपको अर्ली वैदिक पीरियड से क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन है the dominant mode of worshipping the gods during early Vedic period was through the recitation of prayers. जो आपके जो अर्ली वैदिक पीरियड में जो लोग क्या करते थे, वो पूजा करते थे, प्रेयर्स करते थे। उसका कारण क्या है, जो Aryans worship god during early Vedic period for the spiritual upliftment. और आपको बताना है सेम चीज़ जो यहाँ पर असर्शन दिया हुआ है तो उसका कारण या क्या ये सही दिया है। नीचे हिंदी वाले स्टूडेंट आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ इस क्वेश्चन का क्या राइट आंसर होने वाला है। आप लोगों को बिल्कुल भी लेट नहीं करना है और पूरी कोशिश करो कि सबके सब रिस्पॉन्स करो, बहुत हेल्पफुल होने वाला है। और आपके सामने मैंने क्वेश्चन पेपर रखा हुआ है तो आप लोग देख सकते हो कि आप दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले जितने भी स्टूडेंट हैं आप लोग इसको पढ़ो और इसको भी सॉल्व करो। और जल्दी से कमेंट करके बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है। तो आप लोगों ने क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ लिया कि आपके पूर्व वैदिक काल के दौरान भगवानों की पूजा करने की प्रमुख विधि प्रार्थना पाठ थी। तो आपको पता है ये बात क्या है यहाँ पर बिल्कुल सही है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया है कि कथन, यहाँ पे जो कारण दिया है कि कारण क्या है कि ये लोग प्रेयर क्यों करते थे पूर्व वैदिक काल के, ताकि आर्य अपने आध्यात्मिक उत्थान के लिए भगवानों की पूजा करते थे। तो ये दो चीज़ें और आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है और ये रहे आपके ऑप्शंस। अगर हम आपके क्वेश्चन की बात करें तो स्टूडेंट आप लोग यहाँ देख सकते हो कि आपके अर्ली वैदिक पीरियड के दौरान यहाँ पर परफॉर्म किए जाते थे, वर्शिप की जाती थी। जो यहाँ पे आर्यंस थे वो जो पूजा करते थे, वर्शिप करते थे, वो आपको पता है किसकी करते थे, वो आपकी सन हुए, आपके अर्थ हुए, ठीक है, सूरज की, पृथ्वी की, अब स्काई आसमान की, विंड यानी हवा की, रेन यानी बारिश की, इन सब की, फायर की भी अगर हम बात करें, इन सब को एज अ गॉड इन लोगों ने वर्शिप की थी आर्यन से, ये बात आपको पता होगी। और साथ ही साथ हम अर्ली वैदिक में बात करें तो अर्ली वैदिक में यहाँ पर क्या होता है, आपके इंद्र, आपके अग्नि, आपके वरुण, इन सब ने अपने इम्पोर्टेंस को खो दिया था। ये सब कुछ मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। लेकिन यहाँ पर क्या है कि पूर्व वैदिक काल के दौरान ये चीज़ तो सही है, जो यहाँ पे आपका कथन दिया हुआ ये सही है, लेकिन कारण जो दिया है कि पूर्व वैदिक काल के दौरान आर्य अपने आध्यात्मिक उत्थान के लिए भगवान की पूजा करते थे, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं था। It means आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आपका कथन तो सही दिया है लेकिन जो कारण दिया है वो बिल्कुल गलत है, ठीक है। आपके जो यहाँ आर्यंस है वो different different forces of nature की यहाँ पे वर्शिप करते थे, जो मैंने अभी आपको बताया था। लेकिन आप और जहाँ पर अभी हमने देखा जितने भी आपके अर्ली आर्यंस हैं उन्होंने बहुत सारे यज्ञ हुए, आपके प्रेयर हुए, इन सबको इन्होंने परफॉर्म करा था, ठीक है। वहीं आपको पता है आपके लेटर वैदिक पीरियड में, ठीक है, आपके जो लेटर वैदिक पीरियड है, लेकिन अभी यहाँ से आपसे अर्ली वैदिक पीरियड का पूछा है, लेकिन आपका जो हम लेटर वैदिक पीरियड के समय पर बात करें तो वर्शिप बहुत ही ज़्यादा आपको कॉम्प्लिकेटेड नज़र आती है, ये भी चीज़ आपने पढ़ी हुई है। लेकिन यहाँ पर याद रखना, मैं इंग्लिश वाले स्टूडेंट को भी आपको दिखा दूँ ताकि कन्फ्यूज़न ना हो। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आर्यंस ने जो यहाँ वर्शिप किया था गॉड के ड्यूरिंग अर्ली वैदिक पीरियड की फॉर their spiritual upliftment, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, ठीक है। तो आपके सत्ताईस का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो जितने भी स्टूडेंट ने सत्ताईस क्वेश्चन नंबर का राइट आंसर सी दिया है वो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की तरफ।
Question number twenty eight में आप लोगों से पूछा है which of the following Tamil work highlight the importance of Jain philosophy. निम्नलिखित में से कौन तमिल कृति जैन दर्शन के महत्व को प्रदर्शित करती है? आपके ऑप्शंस हैं तिरुकुरल, शिल्पपादिकरम, शिवांगा चिंतामणि या फिर मड़ई मेकलाई। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको इतने बुक्स एंड ऑथर्स करवाए हुए हैं ऑलरेडी, तो आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। इसमें से कौन सा तमिल वर्क है जो आपकी जैन फिलोसफी की इम्पोर्टेंस को हाईलाइट करता है, यानी उसकी महत्व देता है। ये चार ऑप्शंस आप सभी के सामने है, तो जल्दी से कमेंट करके बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। तो जल्दी से आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन देख सकते हैं और जल्दी से हो सके तो अपने क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर मुझे बताओ और जल्दी से, और साथ ही साथ आपको कमेंट करके मुझे ये भी बताना है कि जितने भी बुक्स आप यहाँ देख रहे हैं कौन सी बुक्स किसके थ्रू लिखी गई है, ये चीज़ आपको यहाँ बतानी है। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सी तमिल कृति जैन प्रदर्शन के महत्व को प्रदर्शित करती है? अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या है, आपके जो राइट आंसर होगा वो याद रखना ऑप्शन नंबर सी है शिवागा चिंतामणि। ठीक है, शिवागा चिंतामणि आपकी वो तमिल कृति है जो जैन प्रदर्शन के महत्व को प्रदर्शित करती है। और अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ कि ये बुक, ये आपकी एक तमिल क्या है, ये एक पोयम है। ठीक है, ये आपकी क्या है, एक तमिल पोयम है जीवाका चिंतामणि, जो आपको देख यहाँ सकते हो। और ये आपके यहाँ पर अगर मैं जल्दी से कमेंट करके तो पहले आप ये बताइए कि ये बुक आपके किसके द्वारा लिखी गई है, तो याद रखना आपके एग्जाम में भी ये पूछा जा सकता है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, तिरुत्तकरदेव। तिरुत्तकरदेव ने आपकी ये बुक लिखी थी शिवागा चिंतामणि, जिसके अंदर आप क्या देख सकते हो, आपकी जैन फिलोसफी को इम्पोर्टेंस दी गई है, ये चीज़ यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और ये आपकी संगम लिटरेचर की क्या है, आपकी एपिक, एक क्लासिक एपिक भी माना जाता है, किसकी, आपके संगम साहित्य की। क्लियर हो गया यहाँ तक। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस अगर हम बात करें जो आपका ये महाकाव्य है, इसको संगम साहित्य के क्या शास्त्रीय महाकाव्यों में से एक भी माना जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था आपको, ऑप्शन नंबर सी है। बाकी अगर हम और भी ऑप्शंस की बात करें तो सबसे पहले तिरुकुरल की अगर हम बात करें तो आपने इसको ऑलरेडी बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा है। तो ये बुक आपकी किसके द्वारा लिखी गई है, आपके तिरुवल्लूर के द्वारा ये लिखी गई है। ये भी आपकी संगम लिटरेचर की एक क्लासिक बुक है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो टोटल आपके तेरह सौ तीस, ठीक है, one thousand three hundred thirty आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेंगे, कूपलेट्स इसमें देखने को मिलते हैं। क्लियर हो गया। तो ये इससे रिलेटेड की बात थी। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट बुक की तरफ। तो आप सभी को पता है शिल्पकाधिकरम जो है तो ये बात आपने बहुत अच्छे तरीके से करा, मैंने आपको बहुत बार कराया है कि ये बुक आपके किसके द्वारा लिखी गई थी, ये आपके इलांगो के द्वारा ये किताब लिखी गई थी। और आपको पता है इसमें एक व्यापारी यानी एक मर्चेंट की कहानी आपको देखने को मिलती है, जो कि कहाँ रहता था, आपके पुहार में रहता था। और अपनी जो उनकी वाइफ है, अपनी जो पत्नी है कन्नगी की उपेक्षा करते हुए वो क्या करते हुए माधवी नाम की एक वैश्य से उनके लव स्टोरी के बारे में इसके अंदर आपको ये देखने को मिलता है। लेकिन आपसे देखो क्वेश्चन जैन फिलोसफी पूछा है, क्लियर हो गया। अगर हम नेक्स्ट अगर हम बात करें आपकी मणि मेकलई के द्वारा, तो ये बुक आप सभी को पता है। तो इस बुक के बारे में अगर हम बात करते हैं तो आप सभी को पता है ये बुक जो है किसके द्वारा लिखी गई है, आपके सतनार के द्वारा लिखी गई है। और इस बुक के अगर मैं बात करूँ तो इसमें क्या, इसमें आपकी जो स्टोरी आपको देखने को मिलेगी कोवलान एंड माधवी, यहाँ पर इन दोनों की कहानी आपको इस बुक में देखने को मिलती है। इसीलिए इस क्वेश्चन में अगर आप देख सकते हो जैन फिलोसफी पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस कौन से तमिल वर्क ने दिया है, तो ये मैंने आपको यहाँ से क्लियर कर दिया है। आशा करती हूँ यहाँ पे आपको सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। और ये भी बता दिया कि यहाँ पर ये क्वेश्चंस में जो ऑप्शंस है क्यों गलत होंगे, ठीक है। इसके बावजूद अगर आपको यहाँ पर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो याद रखना आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का राइट आंसर क्या है, option number C Sivaka Chintamani, जिसके अंदर आपके जैन कृति दर्शन के महत्व को प्रदर्शित किया गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन ये रहा आप सभी के सामने, बहुत ही ईजी क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो। आपसे क्वेश्चन पूछा है the earliest known dockyard has been discovered at, सबसे पुराना ज्ञात पोतगाह कहाँ से मिला है। आपके ऑप्शन है कालीबंगा, लोथल, रंगपुर या फिर आपका सुरकोटोडा। आपके ऑप्शन है यहाँ पर जल्दी से कमेंट करके बताइए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, किसी का भी आप में से गलत नहीं होना चाहिए। बहुत ही इजी और सिंपल सा क्वेश्चन है। इसका तो आप में से हंड्रेड परसेंट जितने भी स्टूडेंट ने दिया था उसने सभी ने आप लोगों ने करेक्ट आंसर लगाया होगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमें जो सबसे पहला डॉकयार्ड देखने को मिलता है वो कहाँ पर, आपके लोथल में देखने को मिलता है। तो इसका क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का बी, क्योंकि आप सभी को पता है पहली बात तो आपका लोथल कहाँ पर है ये आप सभी को पता है गुजरात में। और ये कौन से से यहाँ पर रिवर आपको जो देखने को मिलती है वो है आपका भोगवा रिवर। ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो याद रखना आपके जो लोथल में जो हमें रिवर देखने को मिलती है वो कौन सी है, भोगवा रिवर है। और यहाँ पर आपको आर्टिफिशियल ब्रिक की डॉकयार्ड देखने को मिलता है। और साथ ही साथ हमें और यहाँ पर क्या देखने को मिलता है, आपके कल्टीवेशन ऑफ राइस हमने पढ़ा था, ये भी कहाँ पर अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो भी आपका राइट आंसर क्या होगा, लोथल। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। जिन्होंने भी हमारी टेस्ट सीरीज देखी होगी, हमारे चैनल पे बने रहे होंगे, उन सभी को ऑलरेडी ये बातें पता होंगी, उन्होंने ये बात गलत भी नहीं किया होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है यवनिका शब्द से क्या तात्पर्य है। आपके ऑप्शन है फॉरेन गुड्स, डांसर, सर्टेन या फिर थिएटर यानी विदेशी वस्तु, नृत्य, पर्दा या फिर थिएटर। चार ऑप्शंस हैं और आपको यहाँ पे एक वर्ड दिया हुआ है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के एग्जाम में भी आपने देखा कि इस तरीके से चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं और आपसे पूछे यवनिका शब्द जो है यहाँ पे इससे क्या तात्पर्य है, फॉरेन गुड्स है, डांसर है, कर्टन है या फिर थिएटर है। जल्दी से कमेंट करके बताना है जितने भी स्टूडेंट हैं और आप में से जो भी किसी को यहाँ पर डाउट है, और ये हर एक एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल है। ये मत समझना कि आपके यहाँ पर सिर्फ ये सी यू ई टी में आया तो ये आप में नहीं आ सकता, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अगर हम बात करें आपके यवनिका शब्द से क्या तात्पर्य है, तो याद रखना अगर आपके एग्जाम में इसका मतलब पूछ लिया जाए तो इसका राइट आंसर क्या होता है, कर्टन। इस वर्ड का मतलब क्या होता है आपका पर्दा। It means इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो जितने भी स्टूडेंट ने इस क्वेश्चन का सी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। आइए चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में आपसे पूछा है कंटक शोधन of the Mauryan period were. आपके मौर्य काल में जो कंटक शोधन है वो क्या थे? रॉयल ट्रेजरीज यानी शाही खजाने, सिविल कोर्ट यानी दीवानी अदालतें, क्रिमिनल कोर्ट यानी फौजदारी अदालतें, पुलिस स्टेशन यानी कि पुलिस स्टेशन ही। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, क्योंकि देखो आपने ऑलरेडी बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है और आपको ये पता होगा कि यहाँ पर आपके मौर्य पीरियड पे किसने, ये भी चीज़ पूछी जा सकती है, कौटिल्य ने यहाँ पर आपके दो टाइप के कोर्ट के बारे में मेंशन किया था। किसने? कौटिल्य ने। एक आपका होता है सिविल कोर्ट और एक आपका होता है क्रिमिनल कोर्ट। और अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपका क्रिमिनल कोर्ट फौजदारी अदालतें आपकी कंठक शोधन है, ठीक है। तो कंठक शोधन जो है वो जितने भी आपके क्रिमिनल मैटर्स जो देखता है वो कौन देखता है, कंठक शोधन। तो थर्टी वन का पहला तो यहाँ पे आपका right answer option number C होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं जो सिविल कोर्ट जो सिविल मैटर्स देखता है वो कौन होता है, तो अगर ये चीज़ आपसे पूछ ली जाए तो ये राइट आंसर याद रखना, तब आप क्या बताओगे, चाहो तो लिख लो जितने भी यहाँ पे स्टूडेंट हैं। धर्मस्त्रिया, तो धर्मस्त्रिया क्या करते हैं, वो सिविल कोर्ट को यहाँ पर जितनी भी सिविल मैटर होते हैं उसको देखते हैं, और जो क्रिमिनल कोर्ट के जितने भी क्रिमिनल मैटर्स हैं उसको कौन, कंठक शोधन यहाँ पे डील करते हैं। क्लियर हो गया। तो ये राइट आंसर क्या था इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर थर्टीन वन का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। तो जितने भी स्टूडेंट ने इसका सी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। बाकी इसके अलावा जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है इसको ज़रूर करिएगा।
आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ, जिसमें पूछा है during what time did Xuanzang visit Kanchipuram the capital of the Pallavas. किस राजा के शासनकाल में ह्वानसांग ने पल्लव वंश की राजधानी कांचीपुरम का दौरा किया था? आपके ऑप्शंस यहाँ पे हैं Narasimha Varman first, Narasimha Varman second, Mahendra Varman first, Mahendra Varman second. आप लोग देख सकते हैं मैक्सिमम क्वेश्चन उसी तरीके से पूछे गए जिस तरीके से मैंने आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज में भी ऑलरेडी करवाए हैं। हमने खूब सारे क्वेश्चंस के प्रैक्टिस करें और ये सारा कुछ मैंने आपको उसमें डिटेल में करवाया हुआ है। तो एक बार जल्दी से बता दो उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपको मैंने इसमें ऑलरेडी ये बात बताई थी कि आपका जो हुआनजांग है जिसने कांचीपुरम को विजिट किया था, तो पहली चीज़ तो आपको यही याद रखनी है कि कांचीपुरम क्या है, आपकी पल्लव की ये राजधानी, उनकी कैपिटल है। तो इस समय जो ये चाइनीज ट्रैवलर, जो चीन यात्री यहाँ पे जो ट्रैवल करते हैं, उस समय कौन राजा था? तो आप सभी को पता है वो थे आपके नरसिंह वर्मन फर्स्ट। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर क्या होगा? Option number A. तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर ए बताया वो बिल्कुल सही है। और आपको पता है नरसिंह वर्मन फर्स्ट जो है ये आपके सबसे पल्लव डायनेस्टी के सबसे फेमस रूलर माने जाते हैं। और ये महेंद्र वर्मन फर्स्ट के क्या हुए थे, ये उत्तराधिकारी बने थे। और जिन्होंने साथ में क्या किया था आपके, जिन्होंने आपके पुलाकेशिन सेकंड को यानी पुलाकेशिन द्वितीय को इन्होंने हराया था। किसने? नरसिंह वर्मन फर्स्ट ने। ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पता होंगी। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में पूछा गया है Mandsaur pillar inscription of the early six century A D belongs to. छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में मंदसौर स्तंभ अभिलेख किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है अनंत वर्मा, मिहिरकुल, तोरमाल, यशोदवर्मन। मैंने देखो आपको ऑलरेडी कहा था कि इंस्क्रिप्शन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और पूछे जाते हैं, तो इसीलिए देख आप लोग देख सकते हो कि किस तरीके से यहाँ पर पूछे जाते हैं। जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आपका जो ये इंस्क्रिप्शन है ये किससे रिलेटेड है, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। और वीडियो पसंद आ रही तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो अगर हम बात करेंगे, अभी तक मैक्सिमम स्टूडेंट इसका रिस्पॉन्स कर चुके होंगे, तो आपको ऑलरेडी पता है मंदसौर स्तंभ अभिलेख जो मैंने आप इस पर वीडियो बनाई थी ऑलरेडी, बहुत सारे इंस्क्रिप्शन मैंने बताए हैं जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि ये इंस्क्रिप्शन आपके यशोवर यशोधर्मन से रिलेटेड है। It means question number thirty three का यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? Option number D. और मैंने आपको यशोदवर्मन ऑलरेडी बताया हुआ था कि ये पिलर आपका इनसे रिलेटेड है। ठीक है, बहुत पहले से हमने इसको डिस्कस करा हुआ है। जिन्होंने भी वो वीडियो नहीं देखी है आपको चैनल पे ये वीडियो देखने को मिल जाएगी जिसके अंदर मैंने सारे इंस्क्रिप्शन अभिलेख को डिटेल में कराया हुआ है। दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले जितने भी स्टूडेंट हैं आप लोग भी इसको पढ़ के ज़रूर जाइएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लेकिन उससे पहले आपको मैं और बता दूं कि आपका जो ये इंस्क्रिप्शन है ये कहाँ पर मिला था आपको? मालवा में। ये ऑलरेडी आपको मैंने पढ़ाया हुआ है वैसे तो। और अगर मैं बात करूँ आपका जो ये मंदसौर जो ये जगह है, डिस्ट्रिक्ट है, ये कहाँ पर है, ये भी एग्जाम में पूछ ली जाए तो याद रखना ये आपका कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में, ठीक है। ये इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, मैं थोड़ा एक्सप्लेनेशन कर रही हूँ। जो भी स्टूडेंट जो जा कहते हैं कि मैम आप थोड़ा स्लो करते हो, तो आप लोग वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। अगर आपको सिर्फ क्वेश्चन के आंसर ही चाहिए तो वो तो ऑलरेडी आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर है। मेरा पूरा ये है कि यहाँ पर इसके अलावा और क्या क्वेश्चन नेक्स्ट टाइम आपसे पूछा सकता है और इससे रिलेटेड क्या मतलब है, क्योंकि अगर आपको कोई भी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आपको हर एक चीज़ें क्लियर होगी। वरना अगर मैं बता दूँ डायरेक्ट कि क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का राइट आंसर डी है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का राइट आंसर डी है, तो उससे कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। तो इसलिए हम आराम से चीज़ों को समझते हुए आगे बढ़ेंगे। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन कॉन्सेप्ट आप सभी के सारे के सारे क्या होने वाले, क्लियर होने वाले हैं, ठीक है। और साथ में अगर मैं बात करूँ, याद रखना आपका ये जो इंस्क्रिप्शन है ये किस में लिखा गया था ये भी पूछा जा सकता है, तो याद रखना आपके ऑलरेडी पता है आपके संस्कृत भाषा में ये चीज़ लिखी गई है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में पूछा गया है which Gupta ruler has the maximum number of inscriptions belonging to this period. किस गुप्ता राजा के शासनकाल में अधिकतम संख्या में अभिलेख प्राप्त होते हैं? चंद्रगुप्त सेकंड, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त या फिर कुमार गुप्त फर्स्ट। जल्दी से कमेंट करके बताओ कि सबसे ज़्यादा इंस्क्रिप्शन गुप्ता पीरियड में आपको किससे प्राप्त होते हैं। तो ये सारा कुछ मैंने आपको डिटेल में कराया हुआ है और मैंने आपको ऑलरेडी ये जब ये क्वेश्चन कराया था या इंस्क्रिप्शंस के टॉपिक भी पढ़ा है तो हमने ये क्या देखा हुआ है कि आपके कौन से गुप्ता रूल में सबसे ज़्यादा इंस्क्रिप्शन देखने को मिलते हैं, तो वो थे आपके कुमार गुप्त फर्स्ट के समय पर, ठीक है। Kumar Gupta first, it means question number thirty four का राइट आंसर पहली बात तो आपका ऑप्शन नंबर डी होगा। और अगर मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा, बहुत बार ये बहुत सारे एग्जाम में ऑलरेडी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगर मैं बात करूँ इनके टाइम पर आपके विलसद हुआ, ठीक है, आपका मथुरा इंस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेगा, आपका चाहे तो सांची इंस्क्रिप्शन इनके समय पर देखने को मिलेगा, आपका उदयगिरी केव ये इंस्क्रिप्शन इनके समय पर आपको देखने को मिलता है, ट्यूमेन आपके इनके टाइम पर देखने को मिलता है। आगे मैं बात करूँ बाईग्राम इन इंस्क्रिप्शन आपको इनके समय पर देखने को मिलेगा। और अग, और बहुत सारे अगर हम आपके देखने पर आए, लेकिन बहुत सारे तो आप देख सकते हो, याद रखना आपके सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट नंबर ऑफ इंस्क्रिप्शन जो इशू हुए थे वो कुमार गुप्त फर्स्ट के समय पर हुए थे। लेकिन चलिए मैं आपको थोड़ा एक्स्ट्रा भी बता देती हूँ। अगर मैं बात करूँ आपके चंद्रगुप्त सेकंड की, अगर इनसे पूछ आपसे पूछ लीजिए इन्होंने इनके समय पर आपको कौन सा इंस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, तो आप सभी को पता है मेहरौली आयरन पिलर इंस्क्रिप्शन आपको इनके समय का देखने को मिलता है। ठीक है, ये कौन सा है? चंद्रगुप्त सेकंड। अगर इनसे रिलेटेड पूछ लिया जाए तो चंद्रगुप्त सेकंड इसका राइट आंसर है। आगे मैं समुद्रगुप्त की बात करती हूँ, तो समुद्रगुप्त का अगर पूछ लिया जाए तो इनके कौन कौन से इंस्क्रिप्शन आपको देखने को मिलेंगे, तो आपका है इलाहाबाद प्रशस्ति। अगर आप सभी को पता है तो ऑलरेडी जल्दी से आप लोग साथ में मेरे कमेंट करके अपने यहाँ पे लिखते रख सकते हैं। ठीक है, आपका ईरान स्टोन पिलर भी आपको किसके समुद्रगुप्त के समय पर देखने को मिलेगा। इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है तो आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हैं। नालंदा कॉपर प्लेट है जो आपको इनके समय पर देखने को मिल सकता है। गाया कॉपर प्लेट भी आपको इन्हीं के समय पर देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये सारे इंस्क्रिप्शन, सारे प्लेट, अभिलेख, शिलालेख, ये सब कुछ किसके समय पर मिलते हैं, ये सब कुछ आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे, ये आपने ऑलरेडी नोट डाउन कर लिया होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट रूलर है आपके स्कंदगुप्त, तो याद रखना स्कंदगुप्त के समय पर आपको ऑलरेडी पता है जूनागढ़ मैंने आपको बताया था। ठीक है, जूनागढ़ रॉक इंस्क्रिप्शन इनके टाइम पर आपको मिलेगा। भित्तरी आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, भित्तरी पिलर भी आपको इन्हीं के समय पर ये देखने को मिलता है। इंदौर का जो कॉपर प्लेट है ये भी आपको स्कंदगुप्त के समय पर देखने को मिलता है। नोट डाउन कर लो, वेरी इंपॉर्टेंट है, कुछ भी पूछा सकता है। जो स्टूडेंट वीडियो को स्किप करके जाएंगे तो उनके लिए ये बिल्कुल भी हेल्पफुल वीडियो नहीं होने वाली है, क्योंकि मेरा एम है, आप ये मत देखो कि मैं आपको क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा रही हूँ, आप ये देखो कि मैं आपको एक एक क्वेश्चन के थ्रू आपके कॉन्सेप्ट और टॉपिक को क्लियर कर रही हूँ। तो अभी आपका जो फुल्ली एम होना चाहिए कि आप यहाँ पर सब कुछ पढ़ के जाने वाले हो, हर एक एक टॉपिक आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो ये सारे के सारे आपको इनसे रिलेटेड इंस्क्रिप्शंस पता होने चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में नेक्स्ट ईयर कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आपको इससे रिलेटेड ही सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में पूछा है during whose reign did Saint Thomas come to India. किसके शासनकाल में सेंट थॉमस भारत में आए थे? ये तो मैंने आपके टेस्ट सीरीज जो कराए थे उसमें ऑलरेडी ये क्वेश्चन पूछा था। जल्दी से बता दो उसका राइट आंसर क्या होगा, मिलिंद मोगा या फिर आपका गोंदोफोन या फिर वासुदेव। जल्दी से कमेंट करके बताओ क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा, किसके शासनकाल में सेंट थॉमस भारत आए थे? तो याद रखना ऑलरेडी मैंने आपने कराया हुआ, ऑलरेडी आपने इसे पढ़ा होगा और मैक्सिमम स्टूडेंट ने इसका राइट आंसर क्या बताया होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, गोंदोफंड इसका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का यहाँ पे आप देखोगे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है। तो सेंट थॉमस के समय पर आपको देखने को मिलेगा कौन भारत आए थे, आपका गांडोफेंडिस यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और ये आपके क्या थे, ये अगर मैं बात करूँ तो ये आपके ऑलरेडी पता है, ये आपके क्या है, पार्थियन रूलर हैं। क्या है, पार्थियन रूलर हैं, जिन्होंने क्या करा था, हमारे भारत पर हमला किया था, उसको इन्वेड किया था। क्लियर हो गया। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो जितने भी स्टूडेंट ने सी बताया वो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में पूछा है, आपको स्टेटमेंट दिया और पूछा है अजातशत्रु से रिलेटेड इसमें से कौन सी बात सही नहीं है। He is also known as Kunika, क्या इनको कनिका के नाम से भी जाना जाता है। He annex the kingdom of Licchavi, इन्होंने लिच्छवी का जो आपका किंगडम है उसको एनेक्स कर लिया था। He was the last ruler of Haryanka dynasty. And the fourth option is the first Buddhist council was held during his reign. Very easy और सिंपल क्वेश्चन, ये किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। तो जल्दी से एक बार बताओ, इसको मैं हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए भी दिखा देती हूँ। अजातशत्रु के संबंध में कौन सा तथ्य यहाँ पर सही नहीं है? ये कनिका के नाम से भी जाने जाते हैं। इन्होंने लिच्छवी साम्राज्य का विस्तार किया था। ये हर्यंक वंश के अंतिम शासक थे या फिर इसके शासनकाल में प्रथम बौद्ध परिषद का आयोजन किया था। ये आप में से किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। जल्दी से कमेंट करके बताओ कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ऑलरेडी आप लोगों ने इसको करा हुआ है, हमने इसको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा हुआ है, तो ये किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। तो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन गलत पूछा है। पहली बात तो आपको ये बात याद रखनी है। तो देखो आपसे पूछा है अजातशत्रु से रिलेटेड यहाँ पे बातें कही हैं, तो ऑलरेडी आप यहाँ स्टेटमेंट देखो, ये कनिका के नाम से भी जाने जाते हैं, बिल्कुल सही, मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया था। नेक्स्ट ऑप्शन है इन्होंने लिच्छवी साम्राज्य का विस्तार किया था, ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। यस, इन्होंने लिच्छवी साम्राज्य का विस्तार किया था। लेकिन मैं हर्यंक वंश की बात करूँ तो हर्यंक वंश के जो आपके जो लास्ट रूलर हैं, अंतिम शासक हैं, वो अजातशत्रु नहीं थे, आपको पता है वो कौन थे, नगदशक। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। और अजातशत्रु के शासनकाल में प्रथम बौद्ध जो काउंसिल हुई थी, ये भी बात बिल्कुल सही है, ये आपने ऑलरेडी करा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हर्यंक वंश में नागदशक जो है वो लास्ट रूलर है। मैं आपको बहुत बार एक ही बात कहती हूँ, आप एंशिएंट पढ़ रहे हैं चाहे मेडिवल पढ़ रहे हैं, आपको अपने हर डायनेस्टी के फाउंडर और उसके लास्ट रूलर कौन है ये ऑलरेडी पता होना चाहिए। ये सबको लगता है कि बहुत इजी बेसिक सा क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन क्यों पूछा जाएगा, तो आप लोग देख सकते हो इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो क्लास के बाद आपको सबसे पहला काम क्या है, सारे डायनेस्टी के आपको ये फाउंडर और लास्ट रूलर याद करना है। ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट क्या करते हैं, ईजी ईजी क्वेश्चन ही गलत करके आते हैं और जो टफ क्वेश्चन होते हैं वो आराम से करके आते हैं। ठीक है, तो फोकस आपको रखना है कि आप सारी चीज़ों पर ध्यान रखो। आइए बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की तरफ। आपसे पूछा है Anga Mahajanapada was annexed to Magadha by which of the following rulers. Magadha में अंग महाजनपद को इनमें से किस शासक ने मिलाया था? बिंबिसार, बिंदुसार, अजातशत्रु या फिर महापद्मनंद। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन सेवन है। महाजनपद पे मैंने बहुत क्वेश्चंस कराए हैं। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो ये आप में से कोई भी, आप सब देख सकते हैं ईजी क्वेश्चन पूछा गया था। जो भी बच्चे स्टूडेंट ईजिली से पढ़ के गए होंगे वो सारे के सारे। तो चलिए अगर हम बात करते हैं आपके मगध में अंग महाजनपद को इनमें से किस शासक ने मिलाया था, तो आप सभी को पता होगा कि राइट आंसर क्या है आपका, ऑप्शन नंबर ए बिंबिसार ने। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम थर्टी सेवन क्वेश्चन नंबर की बात करें, आपके क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का right answer option number A है। और अगर हम बात करते हैं, आपने ये भी हमें एक बात पता है कि आपका जो ये अंग महाजनपद है ये आपके सिक्सटीन महाजनपद में से एक माना जाता है। और अगर हम बात करते हैं इनकी राजधानी, इनकी कैपिटल, तो ये आप सबको पता है वो क्या थी, इसकी थी कैपिटल आपकी चंपापुरी। और अगर हम बात करते हैं इस अंग महाजनपद के जो सबसे लास्ट रूलर थे अंग के, वो कौन थे? जल्दी से मेरे बताने से पहले कमेंट करके बताओ कि लास्ट रूलर जो हैं वो अंग के कौन थे। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, ब्रह्मदत्त। ठीक है, एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है, तो याद रखना लास्ट रूलर आपके अंग के क्या है, ब्रह्मदत्त है। और इन्होंने इसी को क्या करा था, बिंदु आपके जो बिंबिसार है इन्होंने इसको कैप्चर कर लिया था। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आपकी हरियंक डायनेस्टी ने यहाँ पर आपके बिंबिसार ने यहाँ पर, अभी मैंने आपको बताया जो हरियंक डायनेस्टी है, ठीक है, आपका क्या हरियंक डायनेस्टी के जो फाउंडर है आपको पता है कौन थे, आपके बिंबिसार हैं, जिन्होंने आपके मगध एम्पायर में कितने कौन से टाइम पीरियड तक रूल किया था, five forty three to four ninety one B C तक इन्होंने रूल किया था। और मगध की कैपिटल आपको ऑलरेडी सभी को पता है कि आपकी मगध की कैपिटल क्या थी, राजगृह। ठीक है, राजगृह इसकी कैपिटल थी। तो ये सारी चीज़ें आपको इससे रिलेटेड पता होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए बिंबिसार। चलिए आगे बढ़ेंगे next question, question number thirty eight की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में पूछा है which Rashtrakuta ruler got the Kailashnath temple built. आपको बताना है कि कौन से राष्ट्रकूट रूलर ने कैलाशनाथ टेम्पल को बनवाया था, बिल्ड करवाया था। कृष्णा फर्स्ट, कृष्णा सेकंड, दांती दुर्ग या फिर इंद्र फर्स्ट। जल्दी से कमेंट करते हैं, आपके पास चार ऑप्शन हैं। मैं हिंदी वाले स्टूडेंट को भी ये दिखा देती हूँ, तो ये इजी रहेगा आपको समझने के लिए किस राष्ट्रकूट राजा ने कैलाशनाथ टेम्पल को यहाँ पर बिल्ड करवाया था, इसका निर्माण करवाया था। चार ऑप्शन से जल्दी से कमेंट करके बताइए।
तो ये बात आप सभी जानते हैं कि कौन से राष्ट्रकूट राजा ने कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। तो मैंने आप सबको ऑलरेडी बताया था ये किसने करवाया था। तो राइट आंसर क्या आपका, कृष्णा फर्स्ट ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो याद रखना ये। और दूसरी चीज़ बात ये भी आएगी आप लोगों के एग्जाम में कि ये टेम्पल कहाँ पर कंस्ट्रक्ट कराया गया था, तो आप सभी को पता है ये आपके एलोरा में कराया गया है, ठीक है। ये आपका अगर हम देखेंगे Ellora and Elephanta cave temple है, कैलाशनाथ आपका एलोरा में, ये भी पता होना चाहिए, जो कि आपके कृष्णा फर्स्ट के द्वारा इसको बनवाया गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए इस क्वेश्चन राइट आंसर क्या होगा, option number A, question number thirty eight का। आगे बढ़ेंगे, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, वापस से आपसे असर्शन और रीजन का क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आपसे पूछा गया है। असर्शन है zamindari settlement was also known as permanent settlement. ये टॉपिक बहुत अच्छे तरीके से मैंने करवाया हुआ है और यहाँ से आपसे पूछा है कि ज़मींदारी सेटलमेंट को परमानेंट सेटलमेंट भी कहा जाता है और इसका कारण क्या है कि in this settlement the rent to be paid by the peasant to the zamindar was fixed permanently, ठीक है। और ये दो ऑप्शंस आपको यहाँ दे रखे हैं और नीचे ऑप्शन से जल्दी बताइए कि राइट आंसर क्या होगा, जब तक मैं हिंदी वाले स्टूडेंट को दिखा देती हूँ। यहाँ पर आपको दो कथन दिए हैं कि ज़मींदारी बंदोबस्त को स्थायी बंदोबस्त भी कहा जाता है, तो इसका क्या कारण है कि इस बंदोबस्त में कृषकों द्वारा ज़मींदारों को भुगतान किए जाने वाले किराए को स्थायी रूप से निर्धारित किया गया था। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है, जो यहाँ पर अभी कथन जो आपको कथन दिया है, असर्शन दिया है, क्या इसका कारण यही है, ये चीज़ आपसे यहाँ पर पूछी गई है। तो क्वेश्चन नंबर ये मैं आपको करवा रही हूँ क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। तो जल्दी से बताओ कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। किसी का भी आशा करती हूँ कि ये गलत नहीं होना चाहिए। और ऑलरेडी मैंने आप लोगों को सारे लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट्स करवाए हुए हैं, तो जिन भी स्टूडेंट ने इस वीडियो को नहीं देखा है Modern History के playlist में जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसके अंदर आपके परमानेंट, आपके रायतवाड़ी और महलवाड़ी सिस्टम को मैंने ईजिली से एक्सप्लेन किया ताकि आप इसको कर सकें। चलिए आगे बात करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर, पहली बात तो देखो कथन बिल्कुल सही है कि आपके इसको ज़मींदारी बंदोबस्त को स्थायी बंदोबस्त भी कहा जाता है। ये मैंने आपको ऑलरेडी करवाया हुआ है या बताया हुआ है कि आपके परमानेंट सेटलमेंट को ज़मींदारी सिस्टम भी कहा जाता है, जब मैंने ये आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ था। और दूसरी अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर आपके परमानेंट जो सेटलमेंट है, यानी यहाँ पर जो टैक्सेस दिए जाते थे, जो रेवेन्यू दिया जाता था वो फिक्स होता था। लेकिन मैंने आपको इसमें क्या बताया था कि किंग है, आपके ज़मींदार है और पीजेंट है। यहाँ पर क्या होता है, ज़मींदार जो है, जो राजा है, इसके पास जो रेवेन्यू पहुंचता है वो किसके थ्रू पहुंचता है, आपके ज़मींदार के थ्रू, ठीक है, जो भी पीजेंट देगा वो। लेकिन एक बात याद रखना, यहाँ पर जो कृषकों के द्वारा ज़मींदारों को भुगतान किए जाने वाले किराए थे वो स्थायी निर्धारित किए थे, पीजेंट के नहीं, वो ज़मींदार के थे, ठीक है। ज़मींदारों के यहाँ पर रेवेन्यू फिक्स था कि इतना ही देना है उसको राजा को, ये बात सही थी। इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ए सही है लेकिन इसका कारण गलत है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इस आपके सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा। चलिए आगे बात करते हैं। और अगर मैं आपको ये बात बताऊं कि आप ये बात जानते हैं कि ज़मींदार बंदोबस्त को स्थायी बंदोबस्त क्यों कहा जाता है, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था ये इसलिए नहीं किया जाता कि यहाँ पर जो आपके ज़मींदार हैं, आपके पीजेंट से यहाँ पर परमानेंट यहाँ पर रेवेन्यू लेते थे, वो फिक्स होता था, इस वजह से इसको ये कहा जाता है। क्या बताया था मैंने आपको, मैंने आपको यहाँ पर क्या बताया था कि यहाँ पर जो आपके जो ज़मींदार होते हैं वो ओनर होते हैं लैंड के, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पर क्या पूछा है कि जो भी इन लोगों ने यहाँ पर आपको स्टेटमेंट दिया है क्या इसका कारण यही है, तो यहाँ पे ज़मींदार बंदोबस्त जो है, जो आपके परमानेंट सेटलमेंट है, उसको ज़मींदार सेटलमेंट कहने का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे हर एक चीज़ परमानेंट है। यहाँ पर क्या है, जो लैंड का ओनर होगा वो कौन है, ज़मींदार है। इस वजह से ये है, क्योंकि यहाँ पर कारण बहुत ही गलत दिया हुआ है, ठीक है। जो आपके किंग ने ज़मींदार पर और आपके ज़मींदार ने जो किसानों पर, पीजेंट पे जो रेवेन्यू लगा है वो फिक्स था, परमानेंट था, इसलिए इसको स्थायी बंदोबस्त कहा जाता है। लेकिन इसको ज़मींदारी बंदोबस्त क्यों कहा गया, क्योंकि आपका जो ओनर है वो यहाँ पर किंग ना होकर के वो कौन होते थे, ज़मींदार होते थे। क्लियर हो गया। और हमने ऑलरेडी इसको पढ़ा हुआ है कि आपके परमानेंट सेटलमेंट जो है इसको इंट्रोड्यूस हमने देखा सेवनटीन नाइन्टी थ्री में किसने किया था, आप सभी को पता है, लॉर्ड कॉर्नवालिस के थ्रू ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। और इन्होंने कौन कौन से एरिया को कवर किया था, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। ये तीनों चीज़ याद रखना, डिटेल में मैंने इसको कराया हुआ है, आप उस टॉपिक को वहाँ से भी कर सकते हो, नो डाउट। बहुत ही इजी तरीके से कराया हुआ है, जिसने भी वो वीडियो देख ली वो ऐसे क्वेश्चंस को ईजिली से कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको चलो पहले तो ये बता दूं कि आपको असर्शन यानी अभिकथन और कारण यानी कि रीज़न पूछे तो इस क्वेश्चन में आपको कैसे सॉल्व करना है। आपको यहाँ पे एक स्टेटमेंट दिया होगा और उस वो आपको ये देखना है कि जो स्टेटमेंट, जो बात इन्होंने कही है, क्या वो बात का कारण जो है वो रीज़न क्या यही है, ठीक है। ये चीज़ देख करके तब आपको क्वेश्चंस के आंसर करने, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट को यही प्रॉब्लम होती है कि आखिर इसको सॉल्व कैसे करना है, इसको कैसे एक दूसरे से कोरिलेट करते हैं। तो ये आपको एक लाइन दे रखी है और आपको ये बताना है कि जो बात कही गई है क्या इसका कारण यही था या नहीं।
ठीक है। अगर ये इसका कारण है तो बात सही है। लाइक जैसे कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पर आपको एक नाम दिया है, ठीक है, मान लो ये पूछा है कि बिहार का नाम इसमें रखा गया था, तो बिहार का नाम बिहार क्यों पड़ा, उसका यहाँ पे कोई कारण दे दिया गया है, तो वो कारण आपको देखना है कि क्या ये कारण के वजह से ही बिहार का नाम बिहार रखा गया था। इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ। मैच the following आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको यहाँ पे दे रखा है और आपको यहाँ पे संथाल रेजिस्टेंस हुआ था, Bengal indigo resistance, Deccan uprising, Kol uprising, कौन सा कौन से ईयर में हुआ था, ये चीज़ आपसे पूछी गई। एक बार जल्दी जल्दी से आपको पूरी कोशिश करनी है, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर यहाँ पर मुझे बताना है। एक बार जल्दी से बताओ और मैच कर लो कि कौन सी चीज़ कौन से टाइम पीरियड पे हुई थी, ये आपको बताना है। सामने आपके पास ऑप्शंस हैं, सामने आपके पास यहाँ ईयर लिखा हुआ है और आपको बताना है कि ये कब हुआ था। क्लियर हो गया? चलिए तो अगर हम बात करते हैं, आप सभी को पता है संथाल रेजिस्टेंस जो है ये कौन से ईयर में जो संथाल का विद्रोह हुआ था, रिबेल हुआ था, ये आपको कब कौन से समय पर देखने को मिलता है, तो आपको पता है eighteen fifty five to fifty six से, ठीक है, eighteen fifty five to fifty six आपको इनका रिबेल विद्रोह देखने को मिलता है। और ये एक ट्राइबल ग्रुप था जिनका पूरा का पूरा कॉन्सेंट्रेट कौन से स्टेट पे था, आपको ऑलरेडी पता है किस पे, झारखंड पे, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूंगी बंगाल इंडिगो रेजिस्टेंस, तो ये भी आपको पता है कब हुआ था, eighteen fifty nine to sixty में हुआ था। डेक्कन अपराइजिंग की अगर मैं बात करूँ तो ये eighteen seventy five to seventy six में हुआ था। और कोल अपराइजिंग की मैं बात करूँ thirty one to thirty two के टाइम पर हुआ था। It means इस क्वेश्चन का right answer option number D होगा, फोर थ्री टू वन। तो जितने भी स्टूडेंट ने फोर्टी का डी बताया है वो बिल्कुल ही करेक्ट है। चलिए क्लियर हो गया, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की तरफ। ये हिंदी वाले स्टूडेंट आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, संताल प्रतिरोध, बंगाल नील प्रतिरोध, दक्कन प्रतिरोध, कोल प्रतिरोध, ये सारा कुछ आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D था। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन की तरफ। यहाँ पर आपको अरेंज करना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, बहुत ही अच्छा है, पहले से बाद में, अर्लियर टू लेटर बताना है, पहले कौन सी चीज़ हुई थी, बाद में कौन सी चीज़ हुई थी, इसके अकॉर्डिंग करना है। मेरे क्वेश्चन पढ़ने तक मैं आपको टाइम दे रही हूँ, आप लोग जल्दी जल्दी इसको बताना। सबसे पहले आपका गांधी जिन्ना टॉक हुआ था, Rajaji formula, Simla conference, arrival of the cabinet mission, direct action day, Lahore resolution for Pakistan. आपको बताना है फोर्टी वन का राइट आंसर क्या है, सबसे पहले क्या हुआ था, बाद में क्या हुआ था, इस तरीके का भी पूछा जाता है। और इसीलिए आपको मॉडर्न हिस्ट्री में कौन सी चीज़ें, कौन सा रिवॉल्ट, कौन सी कॉन्फ्रेंस, कौन सा मिशन, कौन सा डे कब मनाया जाता है, सारा कुछ पता होना चाहिए मॉडर्न हिस्ट्री में। पहली चीज़ तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
यहाँ आपके पास ऑप्शन दे रखे हैं और आपको अरेंज करना है कि कौन सा कब हुआ था और कौन सा बाद में हुआ था, इस तरीके से, ठीक है। चलिए बात करते हैं और हम देखते हैं कि यहाँ पर अगर आप देखें ये पांच आपको दे रखे हैं और आपको बताना है कि कौन सी चीज़ कब हुई थी, कौन सी पहली हुई थी। और आपको याद रखना क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर दे रखा है, मतलब पहले से बाद में, अर्लियर टू लेटर यहाँ पर दे रखा है। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर जल्दी से बताओ। पहले तो आप एक काम करो, सबसे पहले इसको करने का तरीका, जो भी आपको ये पता है, जिसका भी ईयर आपको पता है वो आप लोग पहले उसके आगे लिख लो। तो अगर हम बात करें, सबसे पहले देखो आपका Gandhi Jinnah talk on the Rajaji formula, ये हुआ था आपका नाइनटीन फोर्टी फोर में। अगर मैं बात करूँ शिमला कॉन्फ्रेंस की तो आपको पता है ये कब हुआ था आपका नाइनटीन फोर्टी फाइव में। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आपके arrival of the cabinet mission, arrival of the cabinet mission आपको पता है ये नाइनटीन फोर्टी सिक्स में हुआ था। डायरेक्ट एक्शन डे भी आपका नाइनटीन फोर्टी सिक्स में हुआ था। तो इसको करने के लिए आपको ये डाउट होगा कि कौन सी चीज़ कब हुई थी, तो देखो आपका ये कब हुआ था आपका मार्च में, ठीक है। ये अभी हमने क्या देखा कि ये कब हुआ आपका मार्च में, और मैं इसकी बात करूँ तो ये अगस्त में, क्योंकि सेम ईयर है तो इसलिए हमें ये चीज़ भी पता होनी चाहिए कि तभी आप इसको कर सकते हो कि आपकी ये चीज़ कब आपको देखने को मिलती है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ लाहौर रेजोल्यूशन फॉर पाकिस्तान, तो आपको पता है ये आपका नाइनटीन फोर्टी में हुआ था, ठीक है। तो इस तरीके से पहले आपको नोट डाउन कर लेना है, then फिर आपको इसको अरेंज करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले क्या हुआ है आपका नाइनटीन फोर्टी, यानी कि ई सबसे पहले आएगा, यानी कि लाहौर सेशन यहाँ पे आपको पहले देखने को मिलता है। फिर अगर हम देखेंगे नाइनटीन फोर्टी के बाद फोर्टी फोर है, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ई और ए से हमें एक बात समझ आ रही है कि यहाँ ई और ए सी वो आपके फर्स्ट ऑप्शन में, तो देखते हैं कि हमारा ये सीक्वेंस बन रहा है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे इसके बाद आपका आएगा बी, क्योंकि नाइनटीन फोर्टी में शिमला कॉन्फ्रेंस हुआ था। उसके बाद नाइनटीन फोर्टी सिक्स में दो इंसिडेंट्स हुए थे, लेकिन मार्च में सबसे पहले हुआ, तो मार्च का यानी सी पहले और डी बाद में। इस तरीके से आप लोग इजीली से अपने क्वेश्चन को कर सकते हैं। It means forty one का जो राइट आंसर है वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। ये हिंदी वाले स्टूडेंट आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की तरफ चलते हैं। सेम एज दोबारा से एक क्वेश्चन पूछा है, इसको भी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है, अर्लियर से लेटर में। Home rule movement, Montagu Chelmsford reform, Rowlatt Act, Lucknow pact और जलियांवाला बाग। जल्दी से आप लोग अरेंज कर दीजिए और गलत आप में से किसी को भी नहीं करना है, ठीक है, किसी को भी नहीं। जल्दी से पहले सबके सामने ईयर लिख लो और फिर आप लोग बताओ कि कौन सी चीज़ कब हुई थी।
तो अगर हम बात करते हैं एक एक करके हम यहाँ पर देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आपका होम रूल मूवमेंट। तो आपको पता है ये कब हुआ था, आपका अप्रैल नाइनटीन सिक्सटीन में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आपका जो नेक्स्ट मूवमेंट है वो आपका मोंटेगू चैम्फोर्ड रिफॉर्म है। ये आपका आया था कब, ये आया था आपका जुलाई नाइनटीन एटीन में। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं आपका रोलेट एक्ट, आपको पता है ये कब आया था, आपका नाइनटीन नाइनटीन में। लखनऊ पैक्ट भी आपको पता है नाइनटीन सिक्सटीन में, और आपका जलियांवाला बाग भी आपको पता है कब आया था, नाइनटीन नाइनटीन में। लेकिन अगर हम बात करते हैं तो सेम सेम ईयर है, इसलिए हमें इसका आगे का भी पता होना चाहिए। अगर मैं रोलेट एक्ट की बात करूँ तो ये कब हुआ था आपका फरवरी नाइनटीन नाइनटीन में, ठीक है। रोलेट एक्ट की अगर मैं बात करूं, अगर सेम एज अगर हम बात करते हैं आपके जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स, ये भी आपका सेम कब हुआ है आपका नाइनटीन नाइनटीन में, लेकिन ये कब हुआ था आपके अप्रैल, थर्टीन अप्रैल है, ठीक है, बैसाखी का दिन, ये आपको ऑलरेडी बहुत अच्छी तरीके से पता है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं, मैंने अभी आपको जस्ट क्या बताया, आपका लखनऊ पैक्ट ये नाइनटीन सिक्सटीन दिसंबर में हुआ था। तो यहाँ पर क्या है कि ये सब आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए क्या करते हैं, सेम ईयर दे देते हैं, तो इसीलिए आपको इसका मंथ भी पता होना चाहिए, तो ही आप इसको अरेंज कर सकते हैं। चलिए हमने सबके सामने डेट लिख ली, अब ये देखते हैं सबसे पहले क्या हुआ था। तो यहाँ पर हमें पहले हमें देखना है नाइनटीन सिक्सटीन पे एक है, दो है, then nineteen nineteen. तो चलिए नाइनटीन सिक्सटीन में अप्रैल यानी कि आपका होम रूल मूवमेंट सबसे पहले हुआ था। उसके बाद अगर हम बात करते हैं नाइनटीन सिक्सटीन के बाद ऑब्वियस ही बात है आपका डी यानी कि लखनऊ पैक्ट हुआ है। ए और डी आपको ए और बी ऑप्शन में दिख रहा है, यानी आपका आंसर या तो ए होने वाला है या तो बी। आइए चलिए देखते हैं क्या होने वाला है। इसके बाद आप देखते हो यहाँ पे नाइनटीन एटीन लखनऊ पैक्ट हुआ था यानी कि सी, ठीक है, लखनऊ पैक्ट हुआ था यानी कि आपका क्या हुआ था यहाँ पर, सॉरी आपका सी नहीं यहाँ पे बी होगा, वो मोंटेगू चैम्फोर्ड रिफॉर्म है जुलाई नाइनटीन एटीन का। उसके बाद है आपका सी और लास्ट है आप लोगों का क्या, ई, ठीक है। तो इस it means इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर ए। आपको इसी तरीके से अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो इससे क्या होगा, अगर आपको एक दो के भी यहाँ पे ईयर पता होंगे तो आप ऑप्शंस में जाकर के देख सकते हैं कि आपको ऑप्शंस में क्या क्या है, तो इसमें आपको प्रॉब्लम फिर नहीं आएगी। तो बयालीस का right answer option number A है। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंदी वाले स्टूडेंट यहाँ पे देख लेना, नाम तो सेम ही होता है। तैंतालीस क्वेश्चन भी आप देख सकते हैं, सेम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको लगाना है, अर्लियर टू लेटर में। Kanpur conspiracy case, Kakori conspiracy case, foundation of the H S R A, arm raid on the armoury at Chittorgarh, foundation of the Swaraj party. और जल्दी से अरेंज कर लो, ईयर आपको पता होना चाहिए। तैंतालीस क्वेश्चन नंबर है, जल्दी से ईयर। अब आपको एक बात समझ आ रही है कि मॉडर्न हिस्ट्री में आपको इस तरीके की अरेंजमेंट और पढ़ के ज़रूर जाना है। चलिए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे तो कानपुर कॉन्स्पिरेंसी केस की बात करें तो आपको सबको पता है ये कब हुआ था आपके उन्नीस सौ चौबीस में। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे काकोरी कॉन्स्पिरेंसी केस की तो याद रखना ये कब हुआ था आपका नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस में, ठीक है, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस में आपका काकोरी कॉन्स्पिरेंसी केस हुआ था। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट की foundation of the H S R A. तो foundation of the H S R A आपको पता है ये कब हुआ था आपके, ये हुआ था आपके सितंबर नाइनटीन ट्वेंटी एट में, सितंबर नाइनटीन ट्वेंटी एट में ये हुआ था। आगे हम बात करेंगे arm race on the armoury at Chittorgarh और foundation of the Swaraj party की। तो ये रेट आप देख सकते हैं ये कब हुआ था आपके, ये हुआ था आपके अप्रैल नाइनटीन थर्टी में। और लास्ट आपकी स्वराज, तो फाउंडेशन ऑफ स्वराज पार्टी आप सभी को पता है ये हुआ था आपका जनवरी नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में। अब इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाते हैं कि सबसे पहले क्या हुआ था, तो आप लोग देख सकते हैं सबसे पहले आपका नाइनटीन ट्वेंटी थ्री यानी ई ऑप्शन पहले आएगा, जो कि आपके यानी फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं हो सकता। तो आपका जनवरी नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में आपका स्वराज पार्टी का स्थापना हुआ था, उसकी फाउंडेशन यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो नाइनटीन ट्वेंटी फोर में कानपुर कॉन्फ्रेंसी हुआ था, यानी ई के बाद ए ऑप्शन, it means आपका बी ऑप्शन भी यहाँ पे कट जाता है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आप लोग देख सकते हो यहाँ पर है आपका नाइनटीन ट्वेंटी फाइव यानी कि बी ऑप्शन है काकोरी, यानी कि आप इसको आंसर आप लोगों को ईजिली से समझ आ गया, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट है। फिर सी और डी आप लोग देख सकते हैं जिस तरीके से यहाँ पर ईयर मैंने लगाया हुआ है, it means आपको मॉडर्न हिस्ट्री के लिए ये सारी चीज़ें, कौन सी चीज़ कब हुई थी, ये सारे के सारे चीज़ों को करके ज़रूर जाना। आगे भी आपको इस तरीके के क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेंगे। ये हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए क्वेश्चन है, आप लोग इसको देख लेना। चलिए आगे बढ़ेंगे। मैच the following है, सेम एज आपसे यहाँ पे ईयर पूछा है। Wood dispatch on education, Hunter education commission कब हुआ था, सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन और सेग्रेंट प्लांट ऑफ एजुकेशन से रिलेटेड आपसे यहाँ पे कुछ कमीशन से कौन से ईयर में कब क्या हुआ था ये चीज़ पूछी गई है। तो जल्दी से इसको अरेंज करिए और बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ठीक है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाना है, बिल्कुल ध्यान से समझ के और सही करना है। अगर आपने देखा ये क्वेश्चन बहुत ध्यान से तो यहाँ पर आपको पता है Wood dispatch on education nineteen fifty four में हुआ था, nineteen eighty eighteen sorry eighteen fifty four में हुआ था, या फिर eighteen eighty two to eighteen thirty three, या फिर nineteen seventeen to nineteen nineteen, या नाइनटीन फोर्टी फोर में। जल्दी से यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस दे रखे हैं, इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाइए। और मैं पूरी आशा करती हूँ कि आप लोगों को सबके सब मुझे कमेंट करके इसका आंसर बता रहे होंगे, क्योंकि अगर इसी आप देखो तो आपको ये देखकर चलना है कि आपका क्वेश्चन पेपर और आपको इसको सॉल्व करते हुए जाना है। ठीक है, चलिए बात करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका देखिए वुड डिस्पैच ऑन एजुकेशन आपको पता है एटीन फिफ्टी फोर में ही हुआ था।
ठीक है। Hunter education commission eighteen eighty two to eighteen thirty three में हुआ था। Sadler university commission nineteen seventeen to nineteen seventy nineteen nineteen में, और second plan on education nineteen forty four. It means इसका जो सीक्वेंस है वो बिल्कुल सही है, तो इस क्वेश्चन का right answer option number A होगा, ठीक है। क्योंकि कभी कभी क्या करते हैं, ये जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है आपका सीक्वेंस सही लगाते हैं, लेकिन बहुत से स्टूडेंट भी गलत करके आ जाते हैं। इसका बिल्कुल इन्होंने कुछ भी ऊपर नीचे नहीं करा, एज it is का एज it is रखा हुआ था। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की तरफ। आप लोगों ने बहुत ही अच्छे से रोलेक्ट पढ़ा होगा, ठीक है। Revolt of eighteen fifteen seven मैंने आपको पहले ही कहा था, यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। यहाँ से आपसे ये क्वेश्चन पूछा, नाना साहिब, हजरत महल, कुंवर सिंह, खान बहादुर खान कौन से किधर से थे, ये आपको बताना है और फिर नीचे इसको अरेंज करना है। जल्दी से इसको अरेंज करिए और मुझे कमेंट में बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो अगर हम इसे अरेंज करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आपके जो नाना साहिब हैं ये किधर के, इनकी लीडरशिप कौन सी जगह पर थी, तो आप सबको पता है ये थे आपके कानपुर से, ठीक है, ये थे आपके कानपुर से। वहीं अगर मैं बात करूँ आपके हजरत महल की, तो आप सभी को पता है ये थी आपकी लखनऊ से, ठीक है। नेक्स्ट है आपके कुंवर सिंह। कुंवर सिंह का भी आप लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि कुंवर सिंह आपके कहाँ से थे, ये थे आपके बिहार से, ठीक है। और लास्ट है खान बहादुर खान, ये है कि आपके रोहिलखंड से। It means two four one three, यानी कि आपका इसे कह सकते हैं बी डी ए और सी, ये सीक्वेंस है। तो two four one three forty five अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर डी बताया वो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, हमें जल्दी जल्दी कवर अप करना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में पूछा है, असर्शन दिया है वापस से, the moderate adopted liberal method such as petitions and prayers. Reason कारण क्या दिया कि moderate had complete faith in the British sense of justice. तो आपको बताना है कि क्या इसका यही कारण जो इसमें स्टेटमेंट दिया है। मैं इसको नीचे हिंदी वाले स्टूडेंट को भी दिखा देती हूँ। पहले इंग्लिश वाले स्टूडेंट आप लोगों ने अच्छे तरीके से इसको देख लिया होगा, इसको पढ़ लिया होगा, समझ लिया होगा। अब मैं आपको ये हिंदी वाले स्टूडेंट को भी दिखा देती हूँ। कथन आपको दिया है कि नरमपंथियों ने याचिकाएं और प्रार्थनाएं जैसी उदार पद्धति को अपनाया था। नरमपंथियों को ब्रिटिश न्यायप्रियता पर पूर्ण विश्वास था। क्या ये इसका कारण है? ये चीज़ यहाँ पर पूछी जा रही है। तो याद रखना, आपका जो ये कथन दिया है नरमपंथियों ने याचिकाएं और प्रार्थना जैसी उदार पद्धतियों को अपनाया था, क्या इसका कारण ये था? इसलिए अपनाया था क्योंकि नरमपंथियों को ब्रिटिश न्यायप्रियता पर पूर्ण विश्वास था। तो ये बात बिल्कुल सही है, इसलिए आपका ए और आर दोनों सही है और आर जो है आपका एक ही सही व्याख्या है। छियालीस का right answer option number A है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की तरफ। सैंतालीस में भी the colonial economic policies led to poverty and unemployment in India. इसका कारण क्या दिया है?
It encourage drain of wealth and deindustrialisation in India. तो यहाँ पर अगर हम बात करें हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए भी मैं आपको दिखा दूँ, आपको एक कथन दिया है, उपनिवेशक आर्थिक नीतियों ने भारत को गरीबी और बेरोजगारी की ओर धकेला था। इसका कारण क्या था, इसके वजह से क्या हुआ, इसने भारत में धन के निष्कासन और विऔद्योगिकरण को प्रोत्साहित किया था। आपको ये चीज़ बतानी है। तो ये पढ़कर बहुत ईजिली तरीके से समझ में आ रहा है कि जो यहाँ पर आपको स्टेटमेंट जो कथन दिया इसका कारण यही है। इसीलिए सैंतालीस का भी राइट आंसर आपका क्या है, ऑप्शन नंबर ए है। चलिए आगे बढ़ेंगे अड़तालीस क्वेश्चन नंबर की तरफ। वीडियो थोड़ी लंबी हो रही तो मैं इसका पार्ट टू बनाऊंगी। यहाँ पे अभी हम कुछ ही क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ पे अड़तालीस पे आ चुकी है, मैं साठ तक यहाँ पे आपको डिस्कस करूंगी। बाकी के जो इसके क्वेश्चन आ जाएंगे इसके पार्ट टू में बना दूंगी, क्योंकि मुझे है कि मैं यहाँ पे आपको डिटेल में क्वेश्चंस को कराऊँ। आप ये मत देखो वीडियो कितनी लंबी हो रही है, आप ये देखो कि आप एक ही क्वेश्चन के थ्रू अपने टॉपिक और कॉन्सेप्ट को भी साथ ही साथ क्लियर करते जा रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अड़तालीस की तरफ बढ़ते हैं। अड़तालीस में पूछा है, कथन दिया है the British residents in India protested against the Ilbert Bill और bill propose to establish social equality in the administration of justice. ये आपको दिया है। हिंदी वाले स्टूडेंट यहाँ पर नेक्स्ट स्लाइड पे देख सकते हैं। भारत में ब्रिटिश निवासियों ने इल्बर्ट विधेयक का विरोध किया था। इसका कारण क्या था, इसलिए क्या था कि इस विधेयक ने न्याय प्रशासन में सामाजिक समानता स्थापित करने का प्रस्ताव है। ये चीज़ आपसे यहाँ पूछी जा रही है। तो यस, ये बिल्कुल सही है। जो कथन यहाँ पर दिया उसका कारण यही है कि विधेयक में न्याय प्रशासन और सामाजिक समानता स्थापित करने का यहाँ पे प्रस्ताव था। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ेंगे next question, question number forty nine की तरफ। फोर्टी नाइन में आपसे क्वेश्चन पूछा है, who was the first governor general of Bengal. बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है ये, तो किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। First governor general of Bengal पूछा है, Robert Clive, Cornwallis, Warren Hasting या जॉन सोर। तो बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, आप सभी को पता है वॉरेन हेस्टिंग थे। तो फोर्टी नाइन का राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में पूछा है, वर्ल्ड हिस्ट्री से क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Pearl Harbor American naval and air force base था, इन्होंने जो अटैक किया था, हमला किया था अमेरिका की नौसेना और वायुसेना बेस पर्ल हार्बर ने पर किसने हमला किया था, जापान, जर्मनी, इटली या फिर फ्रांस ने? जल्दी से कमेंट करके बताइए। बहुत ही इजी है ये, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। तो आप सभी को पता है कि इस पे अटैक किसने किया था, जापान ने किया था। कब किया था ये भी आपको पता होगा, सेवन दिसंबर नाइनटीन फोर्टी वन में। ये भी ईयर याद रख लेना, एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्लियर हो गया? तो इस क्वेश्चन का फिफ्टी का क्या राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए।
आगे बढ़ेंगे next question, question number fifty one की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन में पूछा है who laid the foundation of Asiatic Society of Bengal in seventeen eighty four. तो ईयर याद रखना, आपके वर्ष सेवनटीन एटी फोर में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड हेस्टिंग, हेलेट, चार्ल्स विकिंस या सर विलियम जोन्स। ये किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। ये हमने ऑलरेडी इतने सारे क्वेश्चंस मैंने इस पे कराए हुए थे और उसमें मैंने आपको बताया था कि आपके Asiatic Society of Bengal seventeen eighty four में, वो भी कब, जनवरी फिफ्टीन, ठीक है, जनवरी फिफ्टीन सेवनटीन एटी फोर में सर विलियम जोन ने, किसने, सर विलियम जोन ने इसकी स्थापना की थी एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। तो it means fifty one का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। ये ऑलरेडी ये क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए हुए थे। चलिए आगे बढ़ेंगे फिफ्टी टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू की तरफ हम बढ़ेंगे तो आपने इसमें पूछा है who translated the Gita and Hitopadesha into English. Gita और हितोपदेश के अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था? Charles Wilkins, William Jones, Hallett या फिर वॉरेन हास्टिंग। जल्दी से बताओ, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो याद रखना आपके जो गीता और हितोपदेश को इंग्लिश में जिसने ट्रांसलेट किया था वो चार्ल्स विकिंस थे। सर चार्ल्स विकिंस ने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। और ये अगर हम बात करें तो ये आपकी एशियाटिक सोसाइटी के ये मेंबर भी थे और इसी समय इन्होंने क्या किया था, आपके इस गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। कब, सेवनटीन एटी सेवन में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे next question, question number fifty three की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री में पूछा है who sent an expedition of Indian troops to Egypt to fight against Napoleon. Napoleon के विरुद्ध लड़ाई के लिए भारतीय सेना को मिस्र किसने भेजा था? अब वेलेस्ली, कर्जन, हेस्टिंग या फिर बैंटेक। जल्दी से कमेंट करके बताओ क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री का राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना नेपोलियन के विरुद्ध लड़ाई के लिए भारतीय सेना को मिस्र किसने भेजा था? तो वो लॉर्ड वेलेस्ली ने भेजा था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर में आप सभी से पूछा गया है who was the first Indian to be elected to leadership the Communist International. Communist International के नेतृत्व के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? S A Dange, Muzaffar Ahmad, M N Roy या फिर जवाहरलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर है, बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए। जल्दी से कमेंट करके बताओ आपके कम्युनिस्ट इंटरनेशनल पार्टी के लीडरशिप को इलेक्ट किया गया था, पहले वो भारतीय कौन बने?
तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं आपकी कम्युनिस्ट इंटरनेशनल लीडरशिप को, जो सबसे पहले भारतीय जिन्हें चुने गए थे वो थे आपके एम एन रॉय। आप सभी को ऑलरेडी ये पता है और मैंने आपको ये ऑलरेडी करवाया हुआ भी है। तो चौवन का right answer option number C है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर पचपन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पचपन में पूछा है who achieved martyrdom after long epic fast in jail. Jail में लंबे अनशन के पश्चात किसे बलिदान देना पड़ा? जतिन दास, जतिन मुखर्जी, अब्दुल रहीम, राणा महेंद्र प्रताप। जल्दी से बताइए कि जेल में लंबे अनशन के पश्चात किसे बलिदान देना पड़ा था। ये चार ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं और आपको बताना है ये कौन था जिसे बलिदान देना पड़ा। तो ये था आपका कौन? जतिन दास। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number A. तो क्वेश्चन नंबर पचपन का right answer option number A है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर छप्पन की तरफ। क्वेश्चन नंबर छप्पन में पूछा है which session of the Congress pass resolutions of fundamental rights and economic policy. Congress के किस अधिवेशन में मौलिक अधिकार और आर्थिक नीति पर प्रस्ताव पारित किया गया था? Lahore session, Karachi session, Lucknow session या फिर त्रिपुरी सेशन। जल्दी से कमेंट करके बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। कौन से सेशन में आपके फंडामेंटल राइट्स और इकोनॉमिक पॉलिसी को आपके यहाँ पर इस रेजोल्यूशन को पास किया गया था? तो याद रखना ये आपके कराची सेशन में, कराची अधिवेशन के थ्रू इसको पास किया गया था। तो छप्पन का right answer option number B है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सत्तावन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्तावन में पूछा गया है a national planning committee was set up under the chairmanship of. राष्ट्रीय आयोजन समिति की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण या फिर नरेंद्र देव। जल्दी से कमेंट करके बताओ आपकी किसके चेयरमैनशिप के अंदर आपकी नेशनल प्लानिंग कमेटी को सेटअप किया गया था। तो याद रखना कि आपके जो नेशनल प्लानिंग कमेटी है आपको सबको पता होगा ये सेटअप किया गया था आपके जवाहरलाल नेहरू के अध्यक्षता में, इसको देखने को हमें मिलता है। इसकी समिति की स्थापना की गई थी। कब की गई थी ये भी आपको पता है, पंद्रह मार्च नाइनटीन फिफ्टी को। ईयर याद रखना, ईयर भी नेक्स्ट टाइम पूछा जा सकता है। तो ये किसकी अध्यक्षता में की गई थी? जवाहरलाल नेहरू। सत्तावन का it means right answer option number A है। आगे बढ़ेंगे अट्ठावन की तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है in which year was F I C C I setup. तो nineteen twenty seven, nineteen twenty nine, nineteen forty four और नाइनटीन फिफ्टी। अट्ठावन का राइट आंसर क्या होगा? एफ आई सी सी की स्थापना कब हुई थी आपको ये बताना है। जल्दी से कमेंट करके बताओ, किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। उससे पहले मैं आपसे यही पूछना चाहूँगी, एफ आई सी सी की फुल फॉर्म आपको ऑलरेडी पता होगी, तो नहीं भी पता तो आप लोग लिख लो क्योंकि कभी भी आपको पूछा जा सकता है। Federation of Indian chamber.
Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. ठीक है, अब जल्दी से इतनी देर में आप लोग मुझे ये बता दो कि ये कौन से ईयर में इसको सेटअप किया गया था। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, तो याद रखना F I C C I की जो सेटअप है इसकी स्थापना कौन से साल में हुई थी, तो वो हुई थी नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में। ठीक है, कब हुई थी? नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में। इस क्वेश्चन का right answer option number A होगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर उनसठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनसठ पूछा गया है, All India Kisan Sabha was form under the presidentship of. Akhil Bharatiya Kisan Sabha की स्थापना किसकी अध्यक्षता में हुई थी? पी सी जोशी, सहजानंद सरस्वती, आचार्य नरेंद्र देव या फिर जयप्रकाश नारायण। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, जल्दी से कमेंट करके बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं। तो अगर हम बात करते हैं आपके ऑल इंडिया किसान सभा ये को फॉर्म किया था किसके प्रेसिडेंटशिप में, तो आपको ऑलरेडी पता है सहजानंद सरस्वती के लीडरशिप में हमें ये देखने को मिलता है। ठीक है, कब देखने को मिलता है, तो याद रखना नाइनटीन थर्टी सिक्स में। और यहाँ पर क्या प्रॉब्लम थी, जो आपकी जो फार्मर्स थे जमींदारी सिस्टम के अगेंस्ट, वो चीज़ यहाँ पर इसमें बताई गई है। ठीक है, तो अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना किसकी अध्यक्षता में हुई थी, तो वो थे आपके सहजानंद सरस्वती के लीडरशिप में। तो उनसठ का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर साठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर साठ में पूछा गया है All India State People Conference कौन से ईयर में इसकी स्थापना हुई थी, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतालीस या तैंतालीस। तो याद रखना All India State People Conference की स्थापना हुई थी आपकी नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में। It means question number sixty का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो एक बार जल्दी से आप लोग वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, कोई भी डाउट हो क्वेरी हो, और आज की वीडियो से आपने कितना सीखा ये सब कुछ मुझे बताइए। ठीक है, वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है लेकिन इस वीडियो के थ्रू आपको बहुत कुछ सीखने और देखने को मिलने वाला है। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी आप मुझे ये बताइए कि All India State Policy Conference, मैं आपको यही कहूँगी Modern History के ईयर आपको पता होनी चाहिए, किसने स्थापना की, किसके लीडरशिप में हुई, कौन इसके प्रेसिडेंट थे, ये सारा कुछ आपको पता होना चाहिए। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर नए आए हैं, कोई भी डाउट कोई भी क्वेरी आप उस पर पूछ सकते हैं। ठीक है, बाकी अगर हम आगे बात करते हैं और इसकी पी डी एफ तो मैं आपको शेयर करूंगी, लेकिन अभी नहीं, कुछ टाइम बाद शेयर कर दूंगी, तो उसके लिए भी आप हमारे चैनल पर जुड़े रहिए। और ऐसे ही मैं इसके बाकी के क्वेश्चंस जो बचे हैं, question number sixty one to hundred तक अभी हमारे क्वेश्चंस बचे हैं, वो पार्ट टू में मैं आपको कवर अप करा दूंगी जल्दी, दो तीन दिनों के अंदर वो वीडियो आपको चैनल पे देखने को मिल जाएगी।
अभी आप लोगों को ये यहाँ तक की वीडियो कैसी लगी, ये सारे के सारे क्वेश्चंस अच्छे तरीके से कॉन्सेप्ट वाइज समझ आए। आप ये मत देखो कि हमने एक क्वेश्चन कैसे किया, आप ये बस देखो आपने एक क्वेश्चन के थ्रू अपने कितने कुछ सीखा और कितना कुछ रिवीजन भी हो गया और आपको एक आइडिया भी लग गया कि अब आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या क्या पढ़ना है, आपको किस चीज़ में डाउट है, कौन से टॉपिक कौन से सेक्शन में डाउट है, उसको जा कर के पढ़िए। आपको कोई भी डाउट और क्वेरी है, चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो, तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बोल सकते हैं। इसके बाकी के आप ये मत देखो कि ये क्वेश्चन पेपर है, आपको बस ये देखना है कि ये क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में है तो क्या आपको इसके बारे में पता था, और अगर नहीं तो उसके बारे में जा कर के पढ़ो, डिटेल में करो। इससे आप लोगों का एक मॉक टेस्ट के थ्रू ये हो गया। बाकी सी यू ई टी वाले स्टूडेंट आप देख सकते हो कि आपके एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। रात के साढ़े नौ बजे आपको हमेशा हमारे चैनल पे वीडियो देखने को मिलेगी। इसका पार्ट टू अगर आपको देखना है तो लिंक इसका मैं हमेशा पार्ट टू का आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ताकि इन फ्यूचर जो भी स्टूडेंट ये वीडियो देखेंगे पार्ट वन, तो पार्ट टू का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पार्ट टू भी आप देख सकते हैं। और आपको पूरी कोशिश करनी है, स्किप मत करना तो ज़्यादा बेटर होगा। जो स्किप करेंगे वो सिर्फ क्वेश्चंस के आंसर ही जान पाएंगे, उसके बारे में डिटेल में नहीं समझ पाएंगे कि एक्चुअल में ये था क्या। चलिए स्टूडेंट, आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको ये हेल्पफुल रही होगी। तो आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.